कि टेबल को डिलीट कैसे करेंगे और रो में कैसे हमको data interpretation करना है अब इस वीडियो का next target होगा cell को merge कैसे करना है और split cell का meaning क्या होता है split table का meaning क्या होता है ठीक है सबसे पहले मैं आपको इसको वह बता हूँ इसका यूज कहां पर होता है सबसे पहले हमको समझ रहा है merge cell का meaning पहले cell को meaning समझता हूँ cell का meaning है जैसे table है इसका जो यह वाला सबसे smallest portion है किसी भी table का ओके यह जो दीख रहा है सबसे करो यह एक cell का meaning को समझा चुका हूँ मैं यह एक cell है यह दूसरी cell है अगर यह दोनों मेरे को एक combine करा दिनी हो तो इसको मैं बोलूगा merge ठीक है सबसे करो यह दो cell है और next word होता है split ठीक है अब मेरे को यह दूर करने हो मतलब एक दूसरे से दूर हो चुके है तो मैं इसमें merge का समझा चुका हूँ split का meaning समझा चुका हूँ अब इसको यूज कैसे करते हैं ठीक है अब देखो एक्जम्पल के तरह समझ रहा है देखो जैसे दो cells है one और two ओके अब मैं बोल रहा हूँ कि तुमारे से में question कर रहा था हूँ यहाँ पर कि इन दो cells को merge करके देखो मेरे को तो आपको क्या करना है देखो इस वाले पर किया डवल टैप किया और दोनों को select कर लिया अपर समझे select करने के बाद यहाँ पर merge cell का option आया तो देखो मैंने क्या बोला था दो आसपास चीजे होंगी और merge का मतलब हो जाएगा कि दूर दूर क्यों आसपास पास पास ले आएंगे मतलब समझे है अब control जाड़ करते हैं आप और दूसरी चीज मैंने बताया था split cells का मेनिंग ठीक है अब देखो split cells का मेनिंग करता है इस प्लिट का प्ले था मैंने भी मतलब distribution एक टाइप का ठीक है मतलब अलग-अलग कर देना अब देखो split cell को कैसे करेंगे suppose करो मिरे पास यह एक cell है ठीक है मैं कहा रहा हूं इसको split करो वही टू पार्ट में ठीक है अब टू पार्ट में करना है तो देखो यह तो आपको क्या करना हुआ है एक कट ऐसे मानना हुआ एक कट ऐसे मानना हुआ तो समझ गे न एक दो तीन चार पार्ट में डिस्ट्रिबूट हो चुके एक सेल ओके अब इसमें हम डिसकस करेंगे कि अगर समझमें नहीं आ हुँआ तो पीछे वाली वीडिएव में चले जाना हुआ इसको अगर समझमें नहीं में रहे हुआए और पीछे वाली वीडियो में। चले जाना इससे तीन वीडियो पीछे वाली जो है उसमें ने रो और कॉलम को प्रोपर ली एक्स्प्लेंग कर देता हूं अगर थोड़ा आकर किसी को भूल गया हूँ है देखो जे जो है इनको बोलते है रो और जो वाटिकली एलाइन होती है इनको बोला जाता है से कॉलम्स अब देखो यह पूछ रहा है कि मैंने कोसर बूला था कि चार पार्ट में एक सेल को डिवाइड करना है तो आपको क्या करना हुआ कि यह जो ब्लॉक है आपके पास इसको कैसे कर सकते हो अ आइसे पार्ट कर दूँ तो मैं देखो 2 बन चुकी है आईसे ठीक है बीच में से कट मार दिया तो एक दो तीन चार चार कोर्शन में डिवाइड हो चुक है एक सेल ओके इस वीडियो इस में अब ये भी समझगे होगी कि एक सेल को इस इस विलिट कैसे करना है मैं बोल दो हूँ है अब एक कंप्लीट टेबल है ठीक है नेक्स्ट कोर्शन मेरा आता है आपके पास कि दोस्त ये अब चार बत्चे अब है तक है अब आने वाले टाइम में अगर सपोस्ट कर आई teacher के पास number of student का count काफी जादा बढ़ जाता है अब तो चार है कल को आने बाले टाइम में एक साल बाद ही 100 बच्चे हो जाए ठीक है तो teacher को बहुत प्रब्लम होगा एक साथ इतने सारा एक साथ डाटा रखने के लिए तो teacher क्या करेगा इतने सारे बच्चों को एक साथ मतलब प साथ में बच्चे थे अब ज्यादा हो गए तो उसको एक टेबल के लिए बी दूसरी टेबल योगी वह दूसरे सक्षन के लिए करने होगी तो यहां पर हम सीखेंगे कि वह जो टेबल है उसको दो टेबल में कैसे करेंगे सपोस करो देखो पहले रूल को याद रखना आ आ और कोई पर यह पर अन्शू होते ठीक है तो मिरे खोषक रोड़को टेबल को क्या करने पाएगा कि दूसरी टेबल क्रेट हो चुकी हैं पर ओके मतलब ए सेक्षन के अलग और दूसरे सेक्षन की अलग ओके इस वीडियो हमने क्या डिसकस किया ठीक है अब मैं दुबार से रिव्यू करा देता हूं कि सबसे पहले मर्ज सेल मतलब दो सेल को एक प अलम का फंक्षन ओके इस्प्लिट टेबल का मेनिंग जैसे मैंने एक्जांपल देखे समझाए कि नंबर ओफ इंक्रीज हो गए तो टीचर को क्या करना पड़ था टेबल निव वाली इंक्रीज मतलब इंड्यूस करने पड़ी टीचर को ओके इंड्यूस का मतलब होता है ब सकते हैं